और अब ग्लोबल खबरों के लिए आप देखिए वर्ल्ड एक्स्क्लूसिव टॉप 9 ताइवान पर कबजे के लिए विस्तारवादी चीन ने जंगी तैयारियों को तेज कर दिया लेटिस्ट मिलिटरी ट्रेनिंग में पी एले की आटलरी ब्रिगट बंबारी की प्राक्टिस करती नजर आई टेरर कांट्री पाकिस्तान में कल पेट्रोल के दामों में 32 रुपे प्रती लीटर की बढ़ोतरी होने वाली है फिलाल पाकिस्तान में पेट्रोल के दाम 250 रुपे प्रती लीटर है तो कुछ और पदार्तों पर शाबास सरकार भारी भरकम टाक्स लगाने वाली है पाकिस्तान की कंगाली से घबराए उसके खास दोस्ट चीन ने बड़ा फैसला लिया जिसके तहट चीन ने अपने दूतावास के काउंसिलर सेक्शन को अस्थाई रूप से बंद कर दिया चीन के ऐलान से पाकिस्तानियों को वीजा मिलना मुश्किल हो जाएगा तुर्किये में आए विराशकारी भुकम के बाद से भारतिय सेना ओपरेशन दोस्ट के जरिये लगातार मदत में जुटी है सेना के बनाए फील्ड हॉस्पिटल में घायलों का इलाज जारी है रेस्क्यू अपरेशन में बचाएगा इस सेकड़ों लोग इसी हॉस्पिटल में एडमिट है तुर्किय में जारी रेस्क्यू अपरेशन में स्पेस एजिंसी नासा ने अपनी खास टेक्नॉलोजी फाइंडर को भी लगा दिया है इससे बचाफ कर्मियों का काम आसान हो जाएगा और मलबे में दबे लोगों को धूनने में मदद मिलेगी तुर्किय सीरिय में विनाशकारी भुकम की विज़े से हजारों बच्चे अपने परिजनों से बिछड़ गए है यूनिसेफ इन बच्चों के साथ काम कर रहा है और उनकी मदद करूने नॉर्मल करने की कोशिश में जिटा है इस दोरान बच्चों को एक साथ कई तरह की गेम्स भी खिलाए जा रहे हैं तुर्किय सीरिया की तरासदी के बीच यून महासाचिप आंतनियो गुतरेज ने भारत, चीन, बांगलादीश समेथ कई देशों को चेतावनी दी है कहा कि ग्लोबल वामिंग के चलते जलस्तर में बढ़ोतरी होगी जो इन दीशों के लिए खत्रे की खंटी है न्यूजिलिन में आज भुकम के तेज जटके महसूस किये गए रिक्टर स्केल पर भुकम की तीवरता 6.1 एक मापी गई वो कम नौथ आलिंग के शेहर और हट से 78 किलोमीटर दूर उत्तर पश्चिम में आया विशेशक्यों के मताबिक जरजर इमारते और कमजोर मकान गिड़ सकते हैं न्यूजिलेंड सरकार ने प्राकरतिक हाथसों के लिए जलवायू परिवरतन पर ग्लोबल आक्शन में कमी को जिम्मेदार बताया साइकलोन ग्रेवियल की वज़ो से ही आई बाड और विनाश के बाद वहां नाशनल एमर्जिंसी लागू है कुल हो हम नेविया हम ऩर टुंबल